परिचय प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कोई छोटा सा बच्चा एक वयस्क कैसे बनता है? आईए जानें कि हम अपने जीवन के विभिन्न चरणों में कैसे विक्सित होते हैं? आउ सीखें बता पाएंगे कि विकास क्या होता है? किसी बच्चे के विकास के विभिन्न चरणों के बारे में बता पाएंगे? विकास जैसा कि हम जानते हैं, हर जीविच चीज का आकार अक्सर बढ़ता है लंबाई या वजन में इस वृद्धी को ही विकास कहते हैं बाल अवस्था प्यारे दोस्तों, क्या आप यहां इस लड़की को देख पा रहे हैं? ये है मोनी क्या आप जानते हैं कि ये केवल रेंग सकती है, लेकिन चल नहीं सकती? इसे बाल अवस्था काल कहते हैं शुरुवाती बच्चपन एक देखो, अब ये थोड़ी मदद के जरिये चल सकती है अब ये अपने खिलोनों के साथ खेल सकती है शुरुवाती बच्चपन दो अब मोनी बड़ी हो चुकी है आप देख सकते हैं कि वह अब बिना मदद के आसानी से चल सकती है यहाँ हम देख रहे हैं कि वह एक ट्राइसिकल चला रही है वह खुश है वह ब्लॉकों का टावर बना सकती है ये इसके बच्चपन का शुरुवाती चरण है दोस्तों देखिए मोनी अब स्कूल जा रही है अब वह बड़ी हो गई है शाम को वह अपनी साइकल चलाती है उसे काटून फिल्में और कॉमेडी शो टेलिविजिन पर देखना अच्छा लगता है ये उसके बच्चपन का बीज वाला हिस्सा है बच्चपन का आखरी हिस्सा अब मोनी बिना किसी की मदद के बहुत तेज भाग सकती है और कूच सकती है अब उसे डर नहीं लगता वह डान स्केट सीख रही है वह मैदान में अपने दोस्तों के साथ खेलती है ये उसके बच्चपन का आखरी हिस्सा है किशोर अवस्था कुछ समय बाद मोनी में और बदलाव आएगा और भै अपनी बड़ी बहन जैसी दिखने लगेगी आपको आसानी से उसके शरीर में और बदलाव दिखेंगे इस चरण को किशोर अवस्था कहते हैं इस चरण में हम आसानी से किसी लड़के और लड़की में उनके लक्षणों के आधार पर अंतर कर सकते हैं लोग अलग दिखते हैं हमारे शरीर की विकास प्रक्रिया के दौरान हम में बहुत से परिवर्तनाते हैं यही बदलाव हमें वह बनाते हैं जो हम हैं इसी लिए ये हमें बाकी लोगों से अलग बनाते हैं हमने क्या चर्चा की? हर जीवित चीज बढ़ती है और उसके आकार में बदलाव आता है बाल अवस्था, शुरुवाती बच्पन, बच्पन का मध्य भाग, बच्पन का आखरी भाग और किशोर अवस्था किसी बच्पन के विकास के अलग अलग चर्ण है लोग इसलिए अलग दिखते हैं क्योंकि वे बढ़ रहे होते हैं क्योंकि आता है झाल वर जुरुवाती बच्पन का आता है जिखते हैं यह उसे जुँ़खती लोग दो रहे हैं